Hello friend, this is Mohan. आज मैं शेयर करने वाला हूँ the power of positive thinking book summary. इस किताब में ऑथर ने पॉजिटिव सोच की ताकत के बारे में बताया है कि किस तरह हम अपनी पॉजिटिव सोच के द्वारा अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ा सकते हैं और अपनी लाइफ की किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और कैसे पॉजिटिव थिंकिंग की मदद से हम सक्सेस और हैप्पीनेस को हासिल कर सकते हैं। अगर आप एक बिलियनर बनना या अपने लाइफ में हाईएस्ट पॉइंट को अचीव करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ये चैनल आपकी मदद कर सकता है। इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So let's get start. Positive thinking का पहला स्टेप है बिलीव इन your self. खुद पर विश्वास रखें कि आप लाइफ में सक्सेसफुल हो जाएंगे। अगर आप विश्वास नहीं करोगे तो आपका दिमाग आपकी हेल्प नहीं करेगा। मान लीजिए किसी स्कूल या कॉलेज में बाकी बच्चों के कंपैरिजन में आपके मार्क्स कम आए हैं और आपने मान लिया कि आप लाइफ में कुछ बड़ा हासिल नहीं कर सकते हैं। यकीन मानिए आप बिल्कुल सही हैं, क्योंकि आपने मान लिया, विश्वास कर लिया कि आप कुछ भी बड़ा हासिल नहीं कर सकते हैं। और इसी के विपरीत अगर आपने मान लिया कि it's just number और ये नंबर मेरे फ्यूचर को डिसाइड नहीं कर सकता है, डेफिनेटली आप लाइफ में सक्सेसफुल हो जाएंगे। एक प्यारी सी लाइन है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए या अपने दिल में उतार लीजिए। If you think you can do this, you are right, and if you think you can't do this, even you are right. अगर आप सोचते हैं कि मैं इस काम को कर सकता हूँ तो आप बिल्कुल सही हैं। अगर आप सोचते हैं कि मैं इस काम को नहीं कर सकता हूँ तो भी आप बिल्कुल सही हैं, क्योंकि किसी काम का हो पाना या न हो पाना हमारे माइंडसेट के ऊपर डिपेंड करता है। लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए मार्क्स की नहीं बल्कि एक बेहतरीन आइडिया, टैलेंट, हार्ड वर्क की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आप क्लास में फर्स्ट रैंक पर आना चाहते हैं तो आपका टारगेट आपका टीचर होना चाहिए कि मैं अगले तीन महीने में इस सब्जेक्ट में अपने टीचर से ज़्यादा एक्सपर्ट बनूंगा। यकीन मानिए क्लास में ही नहीं बल्कि पूरे बोर्ड की परीक्षा में आप पहले रैंक पर होंगे। आपके पास नॉलेज के साथ साथ कॉन्फिडेंस भी होगा। दूसरा स्टेप है पीसफुल माइंड जनरेट पावर। अपने दिमाग को शांत रखें, क्योंकि शांत दिमाग में ही क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं जो आपकी लाइफ बदल सकते हैं। लेकिन लोगों के दिमाग आजकल शांत नहीं हैं। आजकल लोगों के दिमाग में टेंशन, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन आदि चीज़ों से भरा हुआ है। ऐसे में दिमाग शांत कैसे हो सकता है? इन सारी चीज़ों को दूर करने के लिए आप योगा और मेडिटेशन का सहारा ले सकते हैं। सोशल मीडिया से दूर रह सकते हैं। याद रखें, शांत दिमाग ही ऊर्जा का भंडार होता है जिसमें क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं।
तीसरा स्टेप है हाउ टू हैव एनर्जी. इंसान फिजिकल वर्क से नहीं बल्कि नेगेटिव विचारों से ज़्यादा थक जाता है। आप जैसा सोचोगे वैसा ही आप फील करोगे। अगर आप सोचोगे कि आज का दिन बहुत अच्छा है तो सच में आपको खुशी का अनुभव होगा। इसके अलावा एक्सरसाइज करें, इससे आपका स्टेमिना बढ़ेगा। ऐसे लोगों से दोस्ती बढ़ाएं जो आपको बार बार हंसाते हैं। हंसने से आप में पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है और एक दिन में मिनिमम बीस बार हंसें। चौथा स्टेप है ट्राई प्रेयर पावर। प्रेयर करना एक बहुत ही पावरफुल चीज़ है। ये हमारे सबकॉन्शियस ब्रेन को एकदम से मोटिवेट कर देती है। जब हम किसी सुप्रीम पावर में ट्रस्ट करते हैं तो ये हमारा सारा डिप्रेशन और एंजाइटी दूर कर देता है। हमें लगता है कि हमारे दिल की बात किसी ने सुन ली है। हम ईश्वर से बात भी कर सकते हैं जो हम अपने पेरेंट्स से नहीं कर सकते हैं। पांचवा स्टेप है हाउ टू क्रिएट हैप्पीनेस. किसी भी इंसान का खुश होना या दुखी होना उसके हाथ में है। बहुत से लोगों के पास हर चीज़ होती है, फिर भी वो हमेशा रोनी सूरत बनाकर घूमते हैं। वो कभी भी सेटिस्फाई नहीं होते हैं क्योंकि उनका लालच उन्हें संतुष्ट नहीं होने देता है। इसलिए सबसे पहले ईश्वर ने जो कुछ हमें दिया है उससे संतुष्ट होना चाहिए। Step six, stop fuming and fretting. चिड़चिड़े ना बने। आजकल की ज़िंदगी में इंसान को तरह तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। इन सब की वजह से वह चिड़चिड़ा हो जाता है। कितने लोग जो असफल होने की वजह से चिड़चिड़े हो जाते हैं और वे हर चीज़ का दोष दूसरों के ऊपर ढालना शुरू कर देते हैं। इससे सारे लोग उसे नापसंद करना शुरू कर देते हैं और इससे वो आदमी लाइफ में और भी असफल होता जाता है। इसलिए ऑथर कहते हैं कि हमेशा रिलैक्स करने का टाइम निकालें, वैसे ही रिलैक्स करने को भी डेली का रूटीन बना लें।